कैसे आप लोग आई होग कि आप सभी बहुत अच्छे से होंगे दोस्तो आज मैं आप लोगों से बाते करने वाली हूँ शीवी के बारे में तो दोस्तो अगर आप मेरे शेयर के नहीं हैं मेरी वीडियो फर्स टाम देख रहे हैं तो प्लीज इसका रिक्वेस्ट प्लीज मेर शीवी मोंट में अब लोगों देखने को नहीं मिलं लेकिंघने को मिल कि मतलब शीवा और रावी के भीश ठोड़ा सा मुझसे नगशी चहल कर लागता है थो मेरी ? सरीम जी हंक यूऊ हम ने वे इक कूश्चन कीया था कि मतलब कॉमेंट किया था कि क्या मतलब बाल मामी वज़र से शिवा और रावी के बीच फाइट होगी मतलब नहीं होगी ना ऐसा करके उन्होंने कमेंट किया था थाइंक यू फॉर मतलब मुझे कमेंट करने के लिए और मुझे एक टॉपिक देने के लिए ताकि हम उसके बारे में बात करें क्योंकि तो चलिए बाते करते हैं इसी के बारे में तो क्या मामी की वज़ए से मतलब मामी जो करना चाह रही है वो उसमें सक्सेस हो जाएगी मतलब जितना मामी की वज़ए से घर में इतना सब कुछ ट्रामा चल रहा है और शीवा ने रावी को डाट भी दिया और रावी भी बार-बार मामी और शिवा के बीच में आती हुई दिख रही है हमको बार-बार इन दोनों की लोग्जोक होड़ी है, मामी और शिवा के और रावी उसके बीच में आ रही है तो क्या मतलब इस पर लग जाएगा break या फिर उन दोनों की fight हो जाएगी बट friends मुझे ऐसा नहीं लगता कि हां मतलब होगी थोड़ी बहुत तो होगी obviously नहीं होगी तो काम कैसे चलेगा तो थोड़ा बहुत होगा मतलब रावी शीवा को डाटेगी या फिर उसे लड़ेगी थोड़ा बहुत मतलब fight होगी बट fight इतनी बड़ी नहीं होगी कि मतलब जैसे बहुत जादा बड़ी होगी कि दोनों जुस्ते से बहुत time तक बात वैसे भी नहीं करते हैं लेकिन वह नॉर्मल वाली लड़ाई होगी नॉर्मल वाली नोग जोग होगी जो कि बहुत ही जर्गी शीवा क्योंकि अब शीवा के दिल में उसके लिए थोड़ी बहुत मतलब शुरू हो गई है यह फिलिंग तो वह क्लियर करता हुआ नजर आएगा बाद में मतलब वो यह बिल्कुल नहीं चाहाएगा कि रावी उसके बारे में कुछ गलत सोचे कुछ अपने दिल में गलत बैठाए तो मुझे ऐसा नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा बड़ी फाइट होने वाली है लेकिन हाँ थोड़ा बहुत रावी को बुरा लगेगा क्योंकि वो उसकी मासीमा है और वो उनसे बहुत ज़्यादा उससे प्यार करती है प्रफुल्ला से तो वो उसके गरदन पे ऐसे सर्या रखेगा और उससे इतना ज़्यादा वो करेगा तो थोड़ा तो उससे बुरा लगेगा भले ही वो कितनी भी गलत हो मतलब कोई इंसान हमारा कि अपना भी गलत हो बट अगर वो अपना है तो हमें कहीं न कहीं उसके लिए concern तो रहता ही है तो वही चीज़ दिखाई गई है कि वो उसकी मासीमा है तो obviously उसे बुरा लगेगा वो मतलब सबके अगेंस थोड़ा सा जाके हो सकता है मामी के साथ देते हुए नजर आये रावी हमें लेकिन वो रावी मतलब इस तरीके का character मतलब दिखाया गया है कि वो मामी को खुद समझाती हुई डाटती हुई भी नजर आती है तो वो ऐसा भी करेगी मतलब वो मामी को भी समझाएगी उसे भी मतलब ऐसा बोलते हुए नजर आएगी कि यह मेरा परिवार है और मतलब तुम बीच में क्यों पढ़ती हो मैं माना करती हुँ बार-बार मतलब यह सारी चीजे जो भी है वो समझाने की कोशिश करेगी मामी को और मतलब जहां तक रही शिवा और रावी के फाइट की बाद तो फाइट होगी बट इतनी बड़ी नहीं होगी और दोनों का मतलब लड़ाई के बादी तो प्यार शुरू होता है तो अब धीरे धीरे उन लोगों को एक दूसरे के लिए फिलिंग स्टार्ट हो रही है जो कि हमें और आगे बढ़ती हुई दिखाई देगी नेक्स्ट और मतलब आगे आने वाले अपिसोर्स में दीरे दीरे उनके भी ट्रेक जो है वो चलना शुरू हो गया है तो लड़ाईयां होगी जितनी बड़ी लड़ाई होगी फिर उसके बाद उतना ही अच्छा पैचाप होगा और उसके बाद फिर दोनों इसरे को मनाते वे नजर आएंगे तो मतलब आप लोग बिल्कुल यह वत सोचे कि ऐसा कुछ होने वाला है कि बहुत जादा बड़ी लड़ाई ना लड़ाई होगी दोस्तों अगर आप लोगों को मेरी अपडेट अच्छी लगी हो मेरी बात अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए और टीज शेयर को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलिए का मैं मिलती होंगे आप लोगों से रोज और मुझे कॉमेंट भी जरू और वेक्सिन ले लीजेगा चली मिलती होंगे नेक्स्ट वीडियो में बाइबाइब